नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। और दोस्तों मोबाइल फ़ोन की अनबॉक्सिंग तो हमेशा आपने चैनल पर देखी होगी, लेकिन दोस्तों आज मेरे पास है एक ऐसा फ़ोन जो कि आपकी पुरानी यादों को एकदम ताज़ा कर देगा। क्योंकि पिछले कुछ समय पहले मैंने जब jio giga fiber लगाया तो वहाँ पर मुझे एक लैंडलाइन कनेक्शन भी मिला था, जिसके लिए मुझे एक इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत थी। तो फाइनली मैं लोकल मार्केट से लाया ये बीटल का ये इंस्ट्रूमेंट, जो कि काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार लगा मुझे। तो पहले तो मैंने इसे यूज़ किया, लेकिन मैंने सोचा कि मैं आपको भी इसके बारे में बताऊं और कितने का पड़ा है मुझे ये फ़ोन। और चूंकि jio giga fiber के साथ इस्तेमाल होता है तो दोस्तों यहाँ पर वो दो रुपये वाली कॉल वाला चक्कर भी नहीं है, आराम से जितनी मन हो उतनी बात करो। लेकिन इस वीडियो के अंदर हम इसको कराएंगे अनबॉक्स और जानेंगे इसकी पूरी Features एंड डिटेल के बारे में। एक छोटी सी बात मैं और आपको कहना चाहूँगा, वो ये है कि जब मैं इसे खरीदने गया तो मेरे पास काफ़ी सारे ऑप्शंस थे। पैनासोनिक का था और एक दो कंपनियाँ थी जिन्हें मैं चाहता तो चुन सकता था, लेकिन मेरे घर में बहुत समय पहले ही जब बीएसएनएल का डॉट फोन आता था तो वो लगा था, तो वहाँ पर बीटल कंपनी का हम लोग इस्तेमाल करते थे। तो मुझे लगा कि शायद ये एक रिलायबल है, तब से लेकर अभी तक सर्वाइव कर रही है, तो कुछ तो खास होने वाला है। साथ ही पूरी तरीके से मेड इन इंडिया होने की वजह से मैं इस फ़ोन को प्रेफर कर रहा हूँ और मैं ले आया हूँ इस बीटल कंपनी के लैंडलाइन फ़ोन को। फटाफट कराते हैं इसको अनबॉक्स और देखते हैं कि क्या खास रहता है इस बॉक्स में। तो दोस्तों यहाँ पर आप हमारे सामने देख रहे हैं इस टेलीफोन का ये बॉक्स, जो कि बेहद सिंपल सी पैकिंग के साथ आता है। यहाँ पर जो बॉक्स आपको देखने को मिलेगा एकदम देसी स्टाइल आपका रहता है। सामने की तरफ आपको कुछ की Features दे रखे हैं, जैसे कि यहाँ पर मिल जाता है 16 Digit का LCD Display, साथ ही साथ 30 incoming calls memory, 5 outgoing calls memory यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। वहीं दोस्तों बैक सेक्शन की अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर भी आपको कुछ बेसिक से Features वगैरह दे रखे गए हैं। और दोस्तों इस बॉक्स की खास बात ये हो जाती है कि ये पूरी तरीके से आपका मेड इन इंडिया रहता है, तो कमाल का रहता है ये बॉक्स। और बीटल की ब्रांडिंग यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। तो फटाफट बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। हालांकि यहाँ पर पैकिंग तो बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर एकदम सिंपल सी दे रखी होती है। तो सबसे पहले आपको मिल जाती है ये टेलीफोन केबल। निकालते हैं हम अपनी मेन यूनिट को बाहर, तो यहाँ पर ये रहता है आपका प्यारा सा टेलीफोन और साथ में मिल जाता है आपको ये कुछ बेसिक सा पेपर वर्क। और कमाल की बात यहाँ पर ये रहेगी कि एकदम सिंपल सा यहाँ पर आपको दे रखा होता है ये यूज़र मैनुअल, जहाँ पर किस तरीके से इसे ऑपरेट करना है ये सब कुछ आपको इस पेपर में देखने को मिलेगा। लेकिन बात करते हैं इसके बैक सेक्शन की, तो ये रहता है आपका एक तरीके से जो है आपका वारंटी कार्ड, यानी कि इसे आपको संभाल के रखना पड़ेगा क्योंकि फ़ोन में मिल जाती है आपको एक साल की वारंटी। और दोस्तों कीमत के बारे में तो हम लोग बात करेंगे, लेकिन फिलहाल अभी देखते हैं कि भाई फ़ोन कैसा देखने में लग रहा है। तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार रहता है ये फ़ोन, जो कि एकदम ट्रेडिशनल स्टाइल में आपका आता है। दोस्तों मुझे याद है मेरे बचपन में जब यहाँ पर घर पर मेरे फ़ोन लगा हुआ था, ये जो है टेलीफोन वाला, तो बड़ा ही मज़ा आता था उसके साथ जो है खेलने में। तो यहाँ पर पुरानी यादों को आपका ताज़ा करेगा बीटल का ये फ़ोन। फटाफट बात करते हैं एक बार इसके फिजिकल स्पेसिफिकेशंस के बारे में, जो कि यहाँ पर दे रखी होती है आपको एक छोटी सी डिस्प्ले जिसका आप इस्तेमाल कर पाएंगे। वही दोस्तों यहाँ पर आपको ये कुछ कंट्रोलिंग बटन्स वगैरह दे रखी होती हैं, जिससे कि आप डेट, टाइम और कॉल लॉक्स वगैरह चेक कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर म्यूट का बटन भी आपको दे रखा होता है और ये रहता है आपका एक फुल साइज कीपैड, जहाँ पर आपको मिल जाती हैं ज़ीरो से नाइन तक की कीज़। साथ ही साथ ये रहता है हैश और साथ में ये एक छोटा सा स्टार दे रखा होता है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आपको पुराने फ़ोन्स याद हो तो उसमें एक रिडायल की बटन यानी कि आर बटन हुआ करती थी, तो वो आपको यहाँ पर आर डी के नाम से दे रखी होती है। बैक सेक्शन की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको जो है पीछे की तरफ ये कुछ जो है हुक्स देखने को मिल जाएंगे, जिससे कि आप इसे लटका सकते हैं दीवार वगैरह में भी। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे की तरफ जो है एकदम कमाल की जो है फिनिशिंग देखने को मिलेगी। यहाँ पर साइड में रहता है पोर्ट, जहाँ पर इस टेलीफोन केबल को आप जो है एंटर करा पाएंगे। तो इसके बारे में हम लोग बाद में चलकर देखेंगे, फिलहाल अभी देखते हैं कि भाई यहाँ पर आपका ये रहता है भाई मेन स्विच, जिससे कि कॉल आपका कट हो जाता है। वहीं दोस्तों यहाँ पर आपको एक छोटा सा प्लास्टिक का ये हुक टाइप का दे रखा होता है, जिससे कि आप कुछ इस तरीके से बाहर निकाल सकते हैं। और अगर आप जब इसे दीवार पर टांगते हैं तो यहाँ पर कुछ इस तरीके की सिचुएशन बनती है, जिससे कि आप इसे आसानी से फंसा पाएंगे। नॉर्मल अगर आप इसे बंद करके रखते हैं तो ये आपका टिकेगा नहीं, खट से गिर जाएगा। लेकिन अगर आप इसे निकाल देते हैं बाहर हल्का सा, तो ये जाकर यहाँ पर एक छोटा सा होल है, उसमें जाकर ये फंस जाता है। तो इस तरीके का कमाल का रहता है। यहाँ पर आप अपना नंबर डाल सकते हो। ये रहता है स्पीकर और इसकी आवाज़ तो बड़ी ही कमाल की रहती है। तो चलिए दोस्तों फटाफट इसे सेटअप कर लेते हैं, चूँकि मैंने ये खरीदा है अपने पर्सनल यूज़ के लिए और इसे मैंने खरीदा है लोकल मार्केट से, तो इसकी कीमत लगभग साढ़े छः सौ रुपये के आसपास रहती है। वहीं दोस्तों टेलीफोन केबल ये रहती है, जिससे कि आप अपने जो है कनेक्ट कराएंगे, इससे जो छोटी सी डिब्बी लगी रहती है उससे। तो यहाँ पर इसका जो साइज़ रहता है वो अलग अलग रहता है। जो बॉक्स के साथ मिलती है वो लगभग मुझे ऐसा लगता है दो तीन मीटर की होगी ये, लेकिन अगर आप इसे चाहें तो दस मीटर तक की परचेज़ कर सकते हैं, जो कि मार्केट में अवेलेबल है। हालांकि और ज़्यादा की भी आती है जिसे आप ले सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से दस मीटर एकदम सफिशिएंट रहता है। आप एक कमरे से दूसरे कमरे तक भी इसे ले जा सकते हैं। तो ये बेसिक सा अंदर सामान देखने को मिलता है। फटाफट इसे सेटअप कराते हैं, दिखाते हैं कि क्या खास रहता है इस फ़ोन में आपके लिए। तो दोस्तों यहाँ पर अभी आपने देखी भाई अनबॉक्सिंग, और दोस्तों बात करते हैं इस फ़ोन की तो बड़ा ही मज़ेदार रहता है। जो पुरानी फीलिंग होती है वो एकदम यहाँ पर ताज़ा हो जाती है। तो मोबाइल फ़ोन के ज़माने में अगर मिल जाए इस तरीके का डॉट फ़ोन तो कमाल ही हो जाता है। तो मुझे तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगा है। अगर आपके घर में भी jio giga fiber वगैरह का कनेक्शन हो तो आप भी इसे ट्राई करके देख सकते हैं, या B S N L landline अगर आप लगवाने का सोच रहे हो, इंटरकॉम लगवाने का सोच रहे हो, तो आप बीटेल को ही प्रेफर करिएगा, क्योंकि मुझे तो काफ़ी ज़्यादा रिलायबल लगती है। बहुत समय से हमारे घर पर इस्तेमाल होती रही है, लेकिन बीच में जब ये लैंडलाइन का चलन एकदम खत्म हो गया था तो ये इंस्ट्रूमेंट भी हम लोग इस्तेमाल नहीं करते थे। लेकिन एक तरीके से कह सकते हैं कि jio giga fiber आने की वजह से एक बार इस फोन का चलन फिर से वापस आ सकता है। बात करते हैं इसकी कीमत की, तो यहाँ पर जो इसकी कीमत होने वाली है वो है साढ़े छः सौ रुपये, जो कि मैंने ये खरीदा है लोकल मार्केट से। अगर आप चाहें तो ऑनलाइन भी ले सकते हैं, वो भी लगभग इतना ही पड़ता है, और वहाँ पर भी आपको आसानी से बीटल, पैनासोनिक वगैरह का देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि मैंने बताया भी था कि पैनासोनिक का मेरे पास ऑप्शन में था, लेकिन मैंने यहाँ पर प्रेफर पता नहीं क्यों उसको किया, भले ही ऐसा हो कि भाई पुराने समय में इस्तेमाल किया था तो मुझे लगा कि शायद ये ज़्यादा मेरे लिए बेहतर रहेगी। तो आप कुछ भी ट्राई करके देख सकते हैं, मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं। फिलहाल लैंडलाइन का मजा लेते हैं, बात करते हैं इस डॉट फोन से, और आप भी मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि क्या आप भी इस तरीके के फोन्स को मिस करते हैं अपनी रियल लाइफ में या नहीं। फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरीके से लगातार हमारे साथ जुड़े रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करना कतई मत भूलिएगा। फिलहाल तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।